हेलो एब्रीमान गुड मॉर्णिंग कैसे हो आप सो वेलकम बेक टू माई चैनल आज है 29 नोवंबर और डे है संडे अभी सुबा के 11 ओकलॉक हो रहे हैं मैं अभी तक ब्रेखरस्ट भी नहीं बनाई हूं क्यूंकि आज मैं थोरा लेट से सोके उठी थी संडे है इसलिए और पर को फूलने के लिए यह रक दी थी पानी में उसको आठ से तस घंटे तक फूलने देना चाहिए उसके बाद बनलब और कर लूँगे तो क्योंकि सर्दी में कुछ चैतब बटा आच्छा खाने कामन करते रहाता है मुद काप पूरा ज्याश ही हो जाता है इसके वज़य से पानी भी नहीं अच्छे लगत लाता है सर्दी और खाना कुछ भी अच्छा नहीं लगके रहता है आजकल मौसम चेंज हो रहे हैं जिसकी वज़ा से शब की तबियत ख्राफ हो रही है क्योंकि पहले गर्मी थी और भी थंडी यहां अभी भी घर में गर्मी है बस नीचे में बाहर में थोरी सी थंडी हवा चलती है अभी मैं मैं जैसे फैन बंद कर दी हूँ आप लोगों से बात करने के लिए तो मुझे आप पसनारा गर्मी लग गई है और जब पूरा फूल करके फैन चलाती हूँ तो थोरी सी थंडी भी लगती है तो फैन चलाना ही परता है थोरा सा कम करके और रूम में गर्मी ही लगती है बाह तो आज मैंने दबाई भी ली है दबाई वेगर रखाई है तो ठीक हो जाए अगल तक सर्दी में थोड़ी से आवाद भारी-भारी सी हो जाती है तो अब मैं जारी हूं में दूबरा बना लूँगे और लंच में खाने में तो आज सिंपल सा कुछ भी चावला और सुखी सब बनाऊंगे तो मिलती हूं अप लोगों से कीचेन में अब मैं आ गई हूं कीचेन में और मैंने उरद की डाल से सारा पानी निकाल लिया है और इसको मैं दो बार मिकसर के जार में डालके बारी ग्राइंड कर लूँगी तो अगर यह नहीं ग्राइंड होते रहेगा तो मैं इसमें एक चम्मच पानी राल दूँगी, एक चम्मच जादा नहीं और फिर दो बार में इसको ग्राइंड कर लूँगी, मैंने एक बार जो मिक्सर के जार में डाल को रखी थी ग्राइंड करने के लिए उसको मैंने ग्राइंड कर ली है और दूसरी बार मैंने जो रखी मैं इसके बाद मैंने प्याज को बारिक कडली है हरी मिर्ची धन्य पत्ती और काली मिर्च को मैं ने कूर्ट लिया है यह सब डालके मिक्स कर दूँगी और थ्थोरा सा हींग। उसके बाद करी पता टेस्ट के कॉर्डिंग नमक और मैंने एक चमची रिफाइंड ओयल भी इसमें डाल के मिक्स कर लिया था इस सबको और थोरा सा हींग साथ ही मैंने ओयल को भी गर्म होने के लिए रख दिया है इस सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी उसके बाद ओयल में मेदुवरा बना के मेदुवरा का शेप दे के और फिर गोल्डन ब्राउने तक फ्राइ कर लूँगी अब इस सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिये हैं तो मैंने एक बोल में पानी ले लिया है और हाथों पे पानी को लगा के और इसके बाद इसका गोल-गोल शेप देके बिजसे से फिंगर की हेल्प से होल कर दूँगी और उसके बाद ओयल में डाल के फिर फ्राइ कर दूँगी तो देख रहे हो आप लोग मैं कैसे होल कर ले रही हूँ फिंगर से तो इसी तरह से मैं सब बना लूँगी और बनाते जाऊंगी और साथ में फ्राइ भी करते जाऊंगी गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों नारियल की चट्णी सामभर कुछ भी बना सकते हो बट मैंने वह सब नहीं बनाया था मैं धनिया की पत्ती चट्णी बनाया थी उसके साथ ही हम लोगोंने आज नाश्ते में यह खाया है वंस के लिए मैंने अलग से निकाल दिया है उसमें मैंने मिर्ची नहीं डाली है और नह लोगी और मेरा आज का यह ब्रेकफस्ट है और आप चाहो तो साम को भी इसको चाय के साथ खा सकते हो और हमें इसको मेडियम फ्लेम पे ही गोल्डन ब्राउन करना है शेकना है क्योंकि अगर हाई फ्लेम करेंगे तो यह अंदर से कच्चरा जाएगा और उपर से पक मैंने जो पहले फ्राई करने के लिए रखा था ओयल में उसको मैं पलड दे रही हूँ क्योंकि वो एक साइट से गोल्डन ब्राउन हो गए है इसके लिए इसी तरह से मैं बाकी के सब बनाते जाओंगी और साथ में फ्राई करते जाओंगी मैं दूबरा लगवक फ्राई होई चुका है गोल्डन ब्राउन हो गया है तो थोरी दिर में मैं इसको निकाल लूंगी और बाकी के बच्चे वे इसी तरह से बना लूंगी मैं दूबरा बनके रेडी हो गया है और मैंने इसको प्लेट में निकाल भी लिया है तो आज हम लोग इसको धनियापती की चटनी के साथ खाएंगे ऐसे नारियल की चटनी सामभारिस सब के साथ भी बहुत अच्छा लगता है बट मैंने उसको नहीं बनाया है तो आज हम लोग इसके साथ खाएंगे और ये खाने में बहुत अच्छा बनाता बहुत क्रिस्पी भी था यह मी था वंसको बहुत अच्छा लगा हम लोगों ने भी खाया शोगाई जब शाम के 530 हो रहा है आज मैं जा ली हूँ शाम की दिया जलाने आजकल शाम जल्दी होने लगी फाइप 30 पे ही साम हो जाती गाह में तऎ फाइब लो की शाम में ही अंदेरा हो जाता है आजकल ठंडी में क्या होता है, दीन छोटा होने लगा है और रात बरी, बट सोने के बाद पता नहीं चलता है कि रात कब भी जाती है, मुझे तो लगता है कि रात और बरी भुनी चाहे थी, दीन तो मुझे भी छोटा लगता है, कि विखी दिमें इतने सारे काम होते हैं कि तो आप लोग के धर ठंड है या नहीं बताना मेरे धर तो अभी मैंने आप लोग को बताया था सुवा में कि नहीं है जर में बिल्कुल भी नहीं है गर्मी ही लगती है हम लोग अभी भी फहन चला के ही शोते हैं में बाहर जाते हैं तो थंडी थंडी हवा चलती जाती है इसके लिए अभी मैं कांच खोलूंगी तो बाहर से थंडी थंडी हवा आएगी और मचर भी बहुत मचर आते रहता है तो मैं शाम होते ही, कांच सब बंद कर देती हूँ, तो अच्छा रता है, मच्छा नहीं आते हैं और उसके बाद शाम की दिया जलाऊंगे, फिर मैं रात का डिनर बनाऊंगे तो आज मैंने वंस को भी नहीं पढ़ाया था, तो आज कल वंस को पढ़ना अच्छा लगने लगा है क्योंकि मैं उसको खेल खेल में बढ़ाती हूँ, मारती बिल्कुल भी नहीं हूँ, प्यार से बढ़ाती हूँ तो आज मेरे को बोल लाता कि चलो ममा पढ़ा दो, मैं उसको दो-तिन दिनों से नहीं पढ़ा रही हूँ, कल पर सो तो उसकी तवित्वापती आज मेरी इसके लिए मैं पढ़ा नहीं रही हूँ उसको, क्योंकि सादी में मन करते रहता है कि आँखे बंद करके बस लेटी र आज मेरे का जाला हुँ, तो और बढ़ाने में अच्छा नहीं ही लगेगा, इसलिए मैंने आज उसको नहीं पढ़ाया। मैं उसको दो वह खुद से पदलो तो भुवखे उसको बैटना पढ़ता है। तो वो पढ़ता है, तो आज मैंने उसको ने पढ़ाया, देखती हूँ कल पढ़ाऊंगी या नहीं, तो फिर चलिए दिया जला लेती हूँ और मिरंती हूँ आप लोगों से फूरी तरबार, अब मैं आ गई हूँ दिया जलाने, और इसके बाद मैं दिया जला लूँगे, फ पूजा करने से मन को शांती भी मिलती है, और मेरी एक आदत सी हो गई है पूजा करने की, तो मैं नहां के पूजा करती हूँ, फिर कुछ भी खाती हूँ, तो अच्छा लगता है, तो आज की ब्लोग का मैं यहीं पे अंड कर रहे हूँ, कैसा लगा बताना, पसंद आए तो लाइक करना, और मेरे चैनल पे नए आए हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, तो मिलती हूँ आप लोगों से कले कच्छे इस ने ब्लोग में, तब तक के लिए बाए, थैंक्यू सो मच पर वाचिंग